तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class की उर्दू का चैप्टर नंबर 4 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है katihuishaakh। और ये चैप्टर एक अफसाना यानी कि कहानी है, और कहानी के हिसाब से जिस तरह जिस तरीके से इसमें कहानी बताई गई है और जिस तरह का ये कहानी है, उस हिसाब से इस कहानी का टाइटल, इस चैप्टर का टाइटल 100% परफेक्टली मैच कर जाने वाला है, katihuishaakh। It means जिस तरह एक दरख्त यानी कि पेड़ से उसकी शाख यानी कि टहनी कट कर अलग हो जाती है ना, तो दोबारा कितना भी कोशिश कर लो जोड़ने की, उस टहनी को पेड़ में जोड़ने की कितनी भी ज़्यादा कोशिश कर लो, हज़ारों लाखों बार कोशिश कर, क्यों ना कर लो, दोबारा वो टहनी उस पेड़ में नहीं जुड़ सकती है। बिल्कुल उसी तरह जब एक बार रिश्ता टूट जाता है ना, तो आप कितना भी कोशिश कर लो, वो रिश्ता पहले जैसा दोबारा नहीं जुड़ सकता है, दरार तो रहेगी ही रहेगी, ठीक है ना। तो कुछ इसी तरह का इंटरेस्टिंग कहानी इस चैप्टर में बताया गया है। पूरी कहानी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और इंटरेस्टिंग है। मैं आप लोगों को पूरी कहानी बताऊंगी, सब्र रखिए थोड़े देर के लिए इस कहानी को, इस चैप्टर को साइड में रखते हैं और इस चैप्टर के जो राइटर हैं, मुसन्निफ़, लिखने वाले, उनके बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोग के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, katihuishaakh नाम के इस अफसाना के अफसाना निगार मुसन्निफ़ जो हैं, लेखक भी बोल सकते हैं या फिर मुसन्निफ़ भी बोल सकते हैं, बात एक ही है। क्योंकि मैं कहूँगी कि katihuishaakh नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ लेखक कौन है, तो आप लोग कहेंगे डॉक्टर कमर जहाँ, या फिर katihuishaakh नाम के अफसाना के अफसाना निगार कौन है, यानी कि इस कहानी के कहानीकार कौन है, लिखने वाले कौन है, तो भी तो डॉक्टर कमर ही जहाँ होंगे ना। तो क्वेश्चन किसी भी तरह से घुमा कर पूछे, आप लोग को आंसर एकदम सही टिक करके आना है, ठीक है। तो katihuishaakh नाम के इस चैप्टर के मुसन्निफ़ है डॉक्टर कमर जहाँ, और ये कोई मेल नहीं है, एक फीमेल है, डॉक्टर कमर जहाँ। इन्होंने ही इस कहानी को लिखा है, ठीक है। इनकी पैदाइश हुई थी 1951 नहीं तो 52 ईस्वी को, समस्तीपुर ज़िला के बुजुर्ग द्वार में। देखिए, अगर क्वेश्चन पूछता है कि कमर जहाँ की पैदाइश कहाँ, कब हुई थी, ऑप्शन में अगर 1951 देगा तो 1951 टिक कर देना है, और 1952 देगा तो 1952 टिक कर देना है। कभी तो दोनों एक साथ देगा नहीं, ठीक है। और ज़्यादातर 1951 देता है, तो 1951 आप लोगों को टिक कर देना है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। समस्तीपुर ज़िला के बुजुर्ग द्वार नाम के गाँव में कमर जहाँ की पैदाइश हुई थी, जो कि एक फ़ीमेल है, औरत है, याद रखिएगा। और इनके पिताजी का नाम था सैयद अताउल हक, और इनका ख़ानदान इल्म अदब से दिलचस्पी रखते थे। और चुनांचा इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद कमर जहाँ पटना आ गई और पटना यूनिवर्सिटी से उर्दू में एमए और पीएचडी भी की। ज़रा एकदम धीरे धीरे आराम आराम से समझिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, हम लोग आराम से समझेंगे। और उसके बाद से अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं बहुत ही ज़्यादा स्लो बोल रही हूँ ना, तो फास्ट करने का भी यूट्यूब ने फीचर्स दिया है। आप लोग वीडियो के कोने में 3 डॉट दिखाई दे रहा होगा ना, तो वहाँ पर क्लिक करेंगे तो स्पीड बढ़ाने और घटाने दोनों का ऑप्शन आता है। तो अगर आप लोगों को लग रहा हो कि मैं बहुत ही ज़्यादा स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग फास्ट कर सकते हैं, अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग स्लो भी कर सकते हैं।
अगर आप लोगों को वीडियो क्वालिटी एकदम साफ़ नहीं दिखाई दे रही, धुंधली दिखाई दे रही है, जो बोर्ड पर मैं लिखी हूँ ये साफ़ नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए। 480 पिक्सल नहीं तो 720 पिक्सल में कर कर देखिए, एकदम साफ़ और क्लियर दिखाई देगा। जो मैं बुंदा डाली हूँ, ये मतलब नुक्ता वगैरह डाली हूँ, ये सारा का सारा आप लोग एकदम क्लियर दिखाई देगा, ठीक है। तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए, नहीं तो जूम भी कर सकते हैं। अब तो यूट्यूब ने इतना ज़्यादा फीचर्स दिया है ना कि आप उसका मतलब पूरा लाभ उठाइए, पूरा खुल कर उसका मज़ा लीजिए। जूम भी कर सकते हैं और बोर्ड पर क्या क्या लिखा हुआ है एकदम जूम करके आप लोग देख भी सकते हैं। तो उठाइए यूट्यूब द्वारा दिए गए फीचर्स का लाभ, ठीक है। तो यहाँ पर ज़रा समझिए कि डॉक्टर कमर जहाँ जो थी, उनका ख़ानदान इल्म अदब से काफ़ी दिलचस्पी रखता था और यही वजह था कि इनकी इब्तदाई तालीम जो है ना वो अपने ख़ानदान में ही हुई, अपने घर से ही शुरुआती शिक्षा मिली। और उसके बाद से कमर जहाँ पटना आ गई और पटना यूनिवर्सिटी से उन्होंने Urdu में एमए और पीएचडी किया। कौन से सब्जेक्ट में? तो Urdu में एमए और पीएचडी किया। और Urdu अदब से इनका भी दिलचस्पी बहुत ज़्यादा था क्योंकि इनका ख़ानदान ही था इल्म अदब से दिलचस्पी रखने वाला और उसी ख़ानदान में ये पली बड़ी थी और इनको भी Urdu अदब से काफ़ी दिलचस्पी था, काफ़ी लगाव था। और यही वजह है कि उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी से ही, यानी कि तालिब इल्म के ज़माने से ही, यानी कि स्टूडेंट लाइफ जब ये पढ़ ही रही थी ना, तभी से ही ये अफसाना यानी कि कहानी लिखना स्टार्ट कर दी थी, ठीक है ना। और उसके बाद से इनका पहला अफसाना का नाम याद रखिएगा, पहला कहानी का नाम जुनून वफ़ा, क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है, ठीक है। तो कमर जहाँ के पहले अफसाना, पहला कहानी का नाम क्या है? जुनून वफ़ा, जो कि ये कहानी पटना से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को ही, मतलब उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में ही सुबह नौ माहनामा से अशाअत हुई। सुबह नौ माहनामा यानी कि ये मंथली मैगज़ीन है और यहीं से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में जुनून वफ़ा नाम का कहानी को क्या किया गया? प्रकाशित कर दिया गया, इशाअत हुआ, ठीक। सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर के शोबा Urdu से तदरीसी कैरियर का आगाज़ किया। कमर जहाँ जो थी वो सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर के शोबा Urdu यानी कि Urdu के डिपार्टमेंट से अपने तदरीसी तदरीसी कैरियर का आगाज़ किया, मतलब कि टीचिंग सर्विस की शुरुआत की और तरक्की करके भागलपुर यूनिवर्सिटी के सदर शोबा Urdu तक के ओहदे को संभाला और बहुत ही ज़्यादा मेहनत की और तरक्की करके आगे जाकर ये भागलपुर यूनिवर्सिटी के सदर शोबा Urdu यानी कि जो Urdu का डिपार्टमेंट था ना, तो वहाँ के प्रेसिडेंट के ओहदे को भी ये संभाली और प्रेसिडेंट के ओहदे पर भी ये काम की थी। तो ये इतना सारा डिटेल्स जो है ना कमर जहाँ के बारे में याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकता है। और इनके अफसानवी मजमुआ का नाम याद रखिएगा, अफसाना मतलब कहानी और मजमुआ मतलब किताब, अफसानवी मजमुआ मतलब कहानी का किताब। तो इनका कहानी का किताब का नाम है चारागर, जो कि उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, याद रखना है। अजनबी चेहरे ये उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। और याद नगर जो कि अभी ये जेर इशाअत है, इसको अभी प्रकाशित नहीं किया गया है, ठीक है। तनक़ीदी तसानीफ़, तनकीद मतलब होता है खरे खोटे की पहचान करना। मैं आप लोगों को कई बार बताई भी हूँ, कोई राइटर कुछ भी लिखा है, चाहे वो कहानी लिखा हो, मजमून यानी कि निबंध लिखा हो, दास्तान लिखा हो, नज़्म लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, उसमें क्या सही है और क्या गलत है उसकी पहचान करके लिख कर बता देना ही तनकीद कहलाता है। तनकीद को हिंदी में कहते हैं आलोचना। आलोचना करने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ बुराई ही ज़ाहिर करो, नहीं, क्या उसमें कमी है और क्या उसमें खूबी है, दोनों बताना ज़रूरी होता है और दोनों को लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। और जो इंसान तनकीद लिखता है उसको कहते हैं तनकीद निगार, यानी कि कमर जहाँ जो है वो अफसाना निगार के साथ साथ तनकीद निगार भी हैं, क्योंकि इन्होंने तनकीद भी लिखा है। ठीक है, इनकी तनकीदी तसनीफ़ यानी कि तसनीफ़ का मतलब होता है क्रिएशन, इन्होंने कौन कौन सी किताब लिखा, तो इन्होंने तनकीद की किताब लिखी है, जैसे कि अख्तर सिरानी की जिनसी व रूमानी शायरी, मेयार, कलाम अब्दुल्ला, हाफिज़ मस्कीपुरी और हर्फ आ गई, ये सब क्या है, तनकीदी तसनीफ़ है जो कि कमर जो कमर जहाँ द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो ये हो गया डॉक्टर कमर जहाँ के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया था। यहाँ पर हो जाता है कमर जहाँ के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट। अब चलिए हम लोग इस कहानी को समझते हैं। जैसा कि मैं आप लोग को बता ही दी कि जिस तरह एक पेड़ से, दरख्त से उसकी शाख यानी कि टहनी कटकर अलग हो जाती है, फिर उसको लाख हज़ार बार कितना भी कोशिश क्यों ना कर लो दोबारा नहीं जुड़ पाती। बिल्कुल उसी तरह रिश्ते जो होते हैं जब एक बार टूट जाते हैं तो दोबारा कितना भी कोशिश कर लो उसको जोड़ने की, पहले जैसे नहीं जुड़ सकते हैं। उसी तरह का कुछ कहानी इसमें बताया गया है एक इंसान के बारे में जिसका नाम नहीं बताया गया है। देखो, एक ऐसी कहानी है ना, एक ऐसे इंसान के बारे में ये कहानी बताई गई है, उस इंसान की कहानी बताई गई है लेकिन उस इंसान का नाम नहीं बताया गया है। कितना खूबसूरत पॉइंट है ये। उसका, उस इंसान की कहानी बता दी गई है लेकिन उस इंसान का नाम कहीं भी नहीं लिया गया है इस कहानी में। सोचिए। तो चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोग को कहानी बताती हूँ। कहानी कुछ इस तरह से है कि एक आदमी रहता है, आदमी बोलिए, इंसान बोलिए, व्यक्ति बोलिए, बात तो एक ही है। तो वो जो आदमी रहता है वो अपने माता पिता यानी कि अपने वालिद और वालिदा, अपने दोस्तों के साथ एक छोटे से गांव में रहता है, बहुत ही खुशहाल ज़िंदगी बिताता है। लेकिन एक दिन उसके जहन में ये बात आती है कि यार तू इतना पढ़ा लिखा है, तुझे तो बाहर घूमना चाहिए, इस हसीन और रंगीन दुनिया को तुझे देखना चाहिए, बाहर जाकर तुझे विदेश जाकर कमाना चाहिए। इतना पढ़ा लिखा होकर तो इस छोटे से गांव में रह रहा है, तू तो एक कुएं के मेंढक के समान है जो कि तू बाहर की दुनिया देखा ही नहीं है। निकल इस कुएं से और बाहर की दुनिया जाकर देख। ये बात जो है ना उसके जहन में आती है और वो ठान लेता है कि अब मैं विदेश जाऊंगा, बाहर की दुनिया देखूंगा, घूमूंगा, इस सुनहरे और जादुई दुनिया को मैं देखूंगा और बाहर जाकर, विदेश जाकर मैं कमाऊंगा। यहाँ तक कि वो वो वीज़ा भी बनवा लेता है जाने के लिए और अपने माँ बाप, अपने दोस्तों और अपने गाँव को, गाँव के लोगों को छोड़कर वो चला जाता है। यहाँ तक कि उसके पिताजी की यानी कि उसके वालिद को बीमारी हुआ रहता है, तबीयत ख़राब रहती है, उस बीमारी के हालत में भी वो अपने पिता को छोड़कर चला जाता है।
एयरपोर्ट पहुंचता है और एयरपोर्ट पहुंचने के बाद, क्योंकि वो पहले से ही वीज़ा बनवा लिया रहता है, मतलब वो इतना ज़्यादा खुश रहता है ना जाने के लिए, उसके अंदर ख़यालात उमड़ उमड़ कर उसके जहन में ये बात आ रही होती है कि अब तो मैं जाऊंगा, खूब मज़े करूंगा, ये हसीन और रंगीन दुनिया देखूंगा। बहुत ज़्यादा खुश रहता है, बहुत ही ज़्यादा खुश। मतलब उसको बाहर जाकर घूमने, इस रंगीन और हसीन, बाहर की रंगीन और हसीन दुनिया को देखने का जो जज्बात था ना, वो उमड़ उमड़ कर उसके जहन में आ रहा था। बहुत ही ज़्यादा खुश था वो, पूरा खुश था, शौक़ था उसको कि मैं बाहर जाऊंगा और बहुत ज़्यादा कमाऊंगा, अपने शौक़ को पूरा करूंगा, जो भी चीज़ें हैं मेरा अपना, जो मैं ये ये खरीदूंगा, मैं अपना ये ये शौक़ पूरा करूंगा। बहुत ज़्यादा खुश था। एयरपोर्ट पहुंचा और उसको ये ज़रा सी भी इस बात की गम नहीं थी कि वो अपने पिता को बीमारी की हालत में छोड़कर चला आया है, अपने माता, अपने पिता को, अपने दोस्तों को, अपने गांव के लोगों को छोड़कर चला आया है। उसके माँ बाप लाख रोकने की कोशिश किए थे कि तुम छोड़कर चला जाएगा तो हम लोग को कौन देखेगा, तू मत जा बेटा। लेकिन फिर भी वो अपने शौक़ में इतना ज़्यादा खो गया था, अपनी खुशी में इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा वो सेल्फिश हो गया था कि वो अपने माँ बाप को छोड़कर चला गया। एयरपोर्ट पहुंचता है, खुशी के जज्बात उमड़ उमड़ कर उसके जहन में आते हैं, बहुत ज़्यादा खुश रहता है, उछलता है, कूदता है। एयरपोर्ट पहुंच जाता है और उसके बाद से हवाई जहाज़ जो होता है ना, जहाज़ में एंटर करता है और अपना सीट वगैरह ढूंढ कर बैठ जाता है। और उसके बाद से जहाज़ जो है ना उड़ान भरती है और वो सातों आसमान की सैर करने लगता है। बहुत ही ज़्यादा खुश, मतलब तरह तरह के ख़यालात उसके जहन में फिल्म स्क्रीन की तरह एक एक मिनट पर सीन बदल बदल के आ रहे थे और वो बहुत ज़्यादा खुश था। कुछ ही देर में जो एयर होस्टेस होती है, प्लेट में भोजन सजाए हुए, खाना वगैरह सजाए हुए उसको मुस्कुरा कर ला कर देती है। उसको लगता है कि वाह कितनी खूबसूरत है, जन्नत की हूर है, मुझको मुस्कुरा कर दे रही है। लेकिन जब उसी मुस्कुराहट के साथ वो एयर होस्टेस उसके बगल में बैठे बूढ़े आदमी को वो खाना देती है, तब उसका जाकर भ्रम टूटता है और उसको एहसास होता है कि इस लड़की का काम ही है लोगों को मुस्कुरा मुस्कुरा कर खाना देना। ठीक है, उसके बाद से फिर ये अपने ख़यालात में खो जाता है, तरह तरह के मतलब सपने देखने लगता है, मैं ये करूँगा, वो करूँगा, विदेश जाऊँगा तो ये खरीदूँगा, ये मैं पहनूँगा, ये वो, इस रंगीन और हसीन दुनिया को देखूँगा। और वो विदेश चला भी जाता है, जाकर वहाँ पर कुछ सालों तक रहता है। शुरुआत में तो उसको बहुत ज़्यादा खुशी होती है, हसीन और रंगीन दुनिया को देखता है, कमाता है, बंगला ख़रीद लेता है, कार ख़रीद लेता है, ठीक है, उसके पास पैसे पैसे हो जाते हैं। इसी तरह कई साल बीत जाते हैं। कई सालों के बाद उसको ये एहसास होता है कि अपना गांव अपना ही होता है, ये तो शहर है, ये तो विदेश है, यहाँ पर लोग मशीन की तरह काम कर रहे हैं, किसी से किसी का कोई मतलब नहीं है, अपनापन ही नहीं है। यहाँ पर तो अपने परिवार से ही बात किए बहुत दिन हो जा रहे हैं, यहाँ पर लोग लगे पड़े हैं सिर्फ कमाने के लिए, कमाने के लिए, कमाने के लिए।
जज्बात मायने नहीं रखता है शहर के लोगों के अंदर, सिर्फ अपने काम से अपना मतलब रखो, उसके बाद से अब आगे और कुछ नहीं। इसको इस बात का एहसास हो जाता है कि गांव के लोग जो है ना वो अपने होते हैं, कुछ भी होता है गांव के लोग इकट्ठा हो जाते हैं, आपको देखने के लिए आते हैं, आपका हाल चाल पूछते हैं। लेकिन विदेश में तो लोग मशीन की तरह लगे पड़े हैं सिर्फ कमाने में, कमाने के में। सभी जो जितने भी शहर के लोग हैं, विदेश के लोग हैं, वो हाल में जी रहे हैं, प्रेजेंट में जी रहे हैं, भविष्य का तो सोच ही नहीं रहे हैं। या फिर पास्ट के जो पास्ट एक्सपीरियंस होता है, जो जो अच्छे पल होते हैं हमारे गुजर गए रहते हैं, उसको तो कोई याद ही नहीं। मतलब कोई भी इंसान जो है ना अपने रिश्तों को आगे नहीं बढ़ा रहा है, मतलब कि अपने जो अपने लोग हैं उसके साथ दो चार प्यारी प्यारी बातें भी नहीं कर रहा है, अच्छे से बातें भी नहीं कर रहा है। सभी लोग हाल में जी रहे हैं, प्रेजेंट में जी रहे हैं और मशीन की तरह लगे पड़े हैं। इस बात का उसको एहसास होता है और तब उसे लगता है कि उसे गांव वापस जाना चाहिए। वो अपने गांव की याद करता है कि उसके माँ बाप कितना उसको मतलब उसका ध्यान रखते थे, खाने पीने के लिए पूछते थे, ठीक है, हर एक चीज़। मतलब गांव में जो अपनापन था ना वो कहीं पर भी नहीं। गांव के लोग भी उसको हर बात में पूछा करते थे, वहाँ पर अपनापन था, आराम से बैठकर बातें कर सकते थे, ठीक है। वहाँ पर पास्ट लाइफ और भविष्य यानी कि फ्यूचर की भी बात होती थी, लोग हाल में भी जीते थे। लेकिन ये तो शहर की दुनिया है, यहाँ पर सब लोग प्रेजेंट में जी रहे हैं। किसी के पास भी इतना वक्त नहीं है कि वो अपने ही लोगों के साथ, अपनी ही वाइफ के साथ, अपने ही बच्चों के साथ बैठकर दो तीन चार बातें कर ले, इतना भी नहीं वक्त है। सभी लोग मशीन की तरह लगे पड़े हैं काम करने में और पैसा कमाने में। यहाँ पर सिर्फ वो लोग पैसा कमाने के पीछे दौड़ पड़े हैं, ठीक है। अब जो है ना इस बात का जब उस इंसान को अनुभव हो जाता है तब वो जाता है अपने एक दोस्त अशद के पास और जाकर बोलता है, यार ये तो शहर की दुनिया रोबोट की तरह है, सभी लोग जो है ना मशीन की तरह लगे पड़े हैं। उसका दोस्त बोलता है तुम ठीक बोल रहे हो। फिर वो बोलता है आदमी कि सभी लोग रोबोट की तरह लगे पड़े हैं, काम कर रहे हैं। आदमी जब काम करके लौटता घर तो देखता कि सभी बच्चे और जितने भी बीवी हैं बच्चे हैं सभी लोग सो सो गए हैं। फिर सुबह जल्दी अपने बीवी बच्चे के उठने से पहले ही काम पर चले जाओ और फिर जब वापस घर लौटो तो फिर अपने बीवी और बच्चों को सोता हुआ पाओ। फिर सुबह अपने बीवी बच्चे के उठने से पहले फिर काम पर चले जाओ और उसके बाद से फिर आओ तो अपने बीवी बच्चों को सोता हुआ पाओ। इस तरह हर इंसान रोबोट की तरह है, काम कर रहा है, प्रेजेंट में जी रहा है, सिर्फ पैसा कमा रहा है, बाल बीवी बच्चों से कोई मतलब ही नहीं, बात करने की फुर्सत ही नहीं। अब वो सोचता है कि हमें वापस अपने गांव लौट जाना चाहिए। यहाँ तक कि उस इंसान के पास मतलब उस इंसान के पास उसके माता पिता का चिट्ठी भी आया करता था ना, तो उस चिट्ठी का ख्याल उसको महीनों भर रहता था।
और एक बार चिट्ठी आई थी तो उसमें ये खबर उसको मिली थी कि उसके पिता की मृत्यु हो गई है, यानी कि उसके वालिद की मौत हो गई है। तो फिर वो जी भर के रो भी नहीं पाया, क्योंकि वो जानता था कि वो बहुत ही गलत किया है अपने माता पिता के साथ। अपने वालिद और वालिदा को बीमारी की हालत में छोड़कर चला आया, इससे बड़ा शर्मनाक बात और क्या हो सकती है। वो जी भर के खुलकर रो भी नहीं पाया अपने पिता की मौत पर। वो जा भी तो नहीं सकता था क्योंकि वो विदेश में था। अब वो फिर से अपने गांव वापस आने की ठान लेता है कि अब मैं वापस जाऊंगा, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। अब वो जो इंसान था ना गांव का था और ना ही शहर का। शहर में तो वैसे भी कोई किसी का नहीं होता है, और गांव से तो वो मुंह मोड़कर चला ही गया था विदेश शहर में। अब जब वापस वो गांव पहुंचा तो देखता है कि गांव जिस तरह वो छोड़कर गया था ना अपने गांव को, बिल्कुल उसी तरह कोई बदलाव नहीं है। उसका घर भी बिल्कुल उसी तरह आम और शरीफे के पेड़ उसी तरह लहलहा रहे हैं, हवा के झोंके के साथ हिल रहे हैं। ठीक है, माँ जो है वो खटिया पर बैठी हुई हैं और अपने बेटे के चेहरे पर कुछ ढूंढने की कोशिश कर रही हैं जो उन्हें नहीं मिल रहा है। पता है वो क्या? वो अपनापन। वो जो इंसान था अपने घर में, अपने गांव में वापस आने के बावजूद भी उसके अपने लोग वहीं पर थे, उसके दोस्त भी थे, अपनी माँ भी थी, उसके गांव वाले भी थे, लेकिन फिर भी वो अपने आप में एक अजनबी फील कर रहा था। जब घर के अंदर कदम रखा तो ऐसा लग रहा था कि पूरा घर में पानी पानी हो गया हो, और जब ऊपर सर उठाकर देखा तो छत का साया ही गायब है। पिता की भी मौत हो गई रहती है। और उस वक्त वो अपने आप को एक katihuishaakh की तरह समझता है कि वाकई में जिस तरह एक पेड़ से, एक दरख्त से शाख कटकर अलग हो जाता है ना, फिर दोबारा उसको नहीं जोड़ा जा सकता है, बिल्कुल उसी तरह जब एक बार रिश्ते टूट जाया करते हैं तो दोबारा उसको नहीं जोड़ा जा सकता है। और वही काम मैं किया था। मैं गांव को बीमारी की हालात में, अपने पिताजी को बीमारी की हालत में छोड़कर चला गया था। सिर्फ मैं अपने अपना देख रहा था, मैं अपनी खुशी देख रहा था, और इतना ज़्यादा मैं खुदगर्ज हो गया था कि मैं अपने गांव को छोड़कर चला गया। अब मैं वापस आया हूँ तो अपने लोग ही मुझे नहीं पहचान रहे हैं। मैं रिश्ते को तोड़ कर चला गया था, अब वापस आकर मैं जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ तो कितना भी क्यों ना कोशिश कर लूँ, मैं पहले जैसे रिश्ते को नहीं बना सकता। और उस वक्त वो इंसान katihuishaakh की तरह अपने आप को समझता है कि सच में मैं katihuishaakh हो गया हूँ। और यहीं पर ये जो कहानी है कंप्लीट हो जाती है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। और इस तरह कभी भी नहीं करना चाहिए। इस कहानी से आप लोगों को सीख क्या मिलती है, कभी भी कोई भी रिश्ता हो, माता पिता का रिश्ता हो, बाप बेटी का रिश्ता हो, बाप बेटा का रिश्ता हो, किसी भी कोई भी रिश्ता क्यों ना हो, हमें अच्छे से निभाना चाहिए। और कभी भी किसी भी परिस्थिति में उकता कर किसी भी रिश्तों को तोड़ना नहीं चाहिए। कभी भी किसी भी परिस्थिति में आप कुछ भी क्यों ना हो जाए, रिश्ते को कभी ना तोड़ें, क्योंकि जब एक बार रिश्ते टूट जाया करते हैं ना तो दोबारा उसे जोड़ा नहीं जा सकता है। कहीं ना कहीं दरार दिखाई देगी। भरोसा और रिश्ता एक ऐसा चीज़ है, टूट जाने के बाद दोबारा नहीं जोड़ा जा सकता है। तो आपके जो जो अपने लोग हैं, जिससे आप लोगों का रिश्ता जुड़ा हुआ है, उसके साथ प्यार से रहें। डांट दे तो भले ही आप सुन लिया करें, ठीक है, लेकिन ये जो रिश्ते की तोड़ने की जो बात आती है ना, बहुत सारे लोग गुस्सा में आकर जाओ हम तुम मुझसे बात नहीं करना, ठीक है, या फिर बहुत सालों तक बात नहीं करते हैं, रिश्ता वगैरह तोड़ देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या आ रही है रिश्ते में, तो फिर बैठकर उसका सुलह तो किया जा सकता है ना। तो आराम से बैठकर बातें करके आप लोग जो भी कंफ्यूजन है उसको क्लियर कर सकते हैं, जो भी डाउट है, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग है उसको क्लियर कर सकते हैं। तो ये चीज़ होना चाहिए हर इंसान के अंतर्गत। तो I hope आप लोग को ये पूरा कहानी समझ में आया होगा और पूरा चैप्टर तो यहाँ पर पूर्ण रूप से कंप्लीट ही हो गया। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा, जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया, कहानी आप लोग को समझ में आया, तो क्या आप वीडियो को अपने पास ही रखेंगे, दूसरों के पास भी शेयर कीजिए, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें और इस कहानी को सभी लोग समझ सकें, वो लोग भी जान सकें, ठीक है। और उसके साथ साथ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक करें और आप लोग को कितना अच्छा ये कहानी लगा, समझ में आया कि नहीं आया, कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं। कमेंट किस लिए बनाया गया है? अपने दाखिली जज्बात को जाहिर करने के लिए। तो आप अपने दाखिली जज्बात को जाहिर करें लिख कर, ठीक है। समझ में आए तो हाँ लिखें कि हाँ मुझे बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया है, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दे फटाफट, और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।